अस्सलाम वालेकुम। हेलो डियर स्टूडेंट, आज इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको डिस्कस करूंगा टाइप्स ऑफ Vaccine। इससे पहले वीडियो में मैंने आपको डिस्कस किया कि Vaccine का मोड ऑफ एक्शन क्या है, Vaccine क्या है, वैक्सीनेशन क्या है, Vaccine की हिस्ट्री क्या है। इस लेक्चर में मैं आपको डिस्कस करूंगा टाइप ऑफ Vaccine। तो Vaccine की जो मेन टाइप है वो है live attenuated vaccine, inactivated or kill vaccine, messenger RNA vaccine, subunit vaccine, toxoid vaccine, conjugated vaccine, viral vector vaccine। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं लाइव एटीन्यूएटेड Vaccine क्या होता है। What is live attenuated vaccine? तो लाइव एटीन्यूएटेड Vaccine क्या होते हैं? Actually living organism, living modified micro organism. हम जब क्या करते हैं कि लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है हम इसको क्या करते हैं, मॉडिफाई करते हैं। लिविंग ऑर्गेनिज्म को हम वीकेंड करते हैं, वीक बनाते हैं लैब में। इस किस्म की Vaccine को जिसमें हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को वीकेंड करते हैं, मॉडिफाई करते हैं, इसको कमज़ोर बनाते हैं और इस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हम क्या करते हैं, लाइव होते हैं लेकिन कमज़ोर करते हैं। इसका क्या मतलब है कि ये इम्यूनोजेनिक होता है, इसके ख़िलाफ़ एंटीबॉडी बनती है बट not pathogenic, लेकिन ये पैथोजेनिक नहीं होते हैं। इस किस्म के माइक्रो ऑर्गेनिज्म को जब हम इस बतौर Vaccine यूज़ करते हैं, इसको लाइव एटीन्यूएटेड Vaccine कहते हैं। लाइव एटीन्यूएटेड Vaccine में माइक्रो ऑर्गेनिज्म लाइव होगा, वो हम किल नहीं करते, लेकिन हम इस तरह मॉडिफाई करते हैं कि उसमें डिजीज़ काजिंग एबिलिटी ख़त्म हो जाता है और एंटीबॉडी प्रोडक्शन जो है वो कर सकता है, इम्यूनिटी सिस्टम को स्टिमुलेट करता है। इस किस्म की Vaccine को हम लाइव एटीन्यूएटेड Vaccine कहते हैं। ये Vaccine का फ़ायदा क्या है, आपने याद रखना है कि it produce long term immunity. ये लॉन्ग टर्म इम्यूनिटी आपको देते हैं और सिंगल डोज इसके लिए काफ़ी होता है। लेकिन इसका डिसएडवांटेज क्या है, आपने याद रखना है, वायरस can mutate. आपने वायरस की प्रॉपर्टी में देखा है कि वायरस म्यूटेट भी हो सकता है, ये रिवर्स बैक हो सकता है और ये विरुलेंट भी बन सकता है। दूसरी बात यह है इसके डिसएडवांटेज में, चूँकि ये वायरस है तो मतलब लिविंग है तो ट्रांसपोर्टेशन जो है ये डिफ़िकल्टी है, डिफ़िकल्ट है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह ये Vaccine अगर लेके जाते हैं और रेफ्रिजरेटर आपके पास नहीं होता है तो ये Vaccine एक्सपायर होते हैं। तो आजकल जो लाइव एटीन्यूएटेड Vaccine है वो हमारी पाकिस्तान डेवलपिंग कंट्री है, बिजली के प्रॉब्लम्स होते हैं, इसको आप फ्रीज़र में रखते हैं और आपके साथ अगर फ्रीज़र नहीं है तो ये Vaccine क्या हो सकता है, ये Vaccine एक्सपायर हो सकते हैं। तो इसके दो मेजर डिसएडवांटेज है कि म्यूटेट हो सकता है और ये ट्रांसपोर्टेशन का डिफ़िकल्टीज में होता है। एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ कि ओरल पोलियो Vaccine जो आजकल आप यूज़ करते हैं, आपने देखा होगा अक्सर जब पोलियो Vaccine कर लेते तो वो क्या होता है कि एक पॉकेट में लेके रखा होता है, इसमें आइस रखे होते हैं और वो आपको लेके आते हैं। येलो फीवर जो है ये वायरल डिजीज़ है, इसके ख़िलाफ़ जो Vaccine है, हेपेटाइटिस बी के ख़िलाफ़ जो Vaccine है वो भी लाइव है। बीसीजी का मतलब है Bacillus Calmette Guerin, Bacillus Calmette Guerin ये टी माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के ख़िलाफ़ यूज़ करते हैं। माइकोबैक्टीरियम टीबी के ख़िलाफ़ ये जो है ये Vaccine यूज़ होते हैं, ये Live attenuated Vaccine है। दूसरी कैटेगरीज में जो हमारे पास Vaccine आते हैं वो इनएक्टिवेटेड या Killed Vaccine है। इनएक्टिवेटेड या Killed Vaccine इस असल में ये क्या होता है कि it is ये एंटीजेनिक सब्सटेंस होता है, मतलब ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो सकता है, लेकिन हमने क्या करना होता है, हम हमने क्या होता है इस produce from the micro organism by killing them. इसमें हम क्या करते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करते हैं और ये Vaccine जो है ये जिस Vaccine में हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करते हैं, इनएक्टिव करते हैं, इसका नाम होता है Killed Vaccine या इनएक्टिवेटेड Vaccine. अभी किल किस तरह किल करते हैं, हीट के ज़रिए या केमिकल के ज़रिए हम किल करते हैं। इस किस्म की Vaccine जिसमें Killed हो माइक्रो ऑर्गेनिज्म या वायरस इसमें क्या हो, किल हो, इसको हम इनएक्टिवेटेड या Killed Vaccine कहते हैं। अभी ये स्टेबल होते हैं, इसके एडवांटेज क्या है और ये सेफर होता है क्योंकि इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म या वायरस किल है तो ये ज़िंदा नहीं हो सकता है और जो जो Live attenuated है इसमें वो म्यूटेशन करके ज़िंदा हो सकते हैं, लेकिन इसमें ज़िंदा नहीं हो सकते, ये सेफ Vaccine है। और दूसरी बात इसके फ़ायदा ये है कि do not required refrigeration, इसके लिए रेफ्रिजरेशन की ज़रूरत नहीं है, तो ट्रांसपोर्टेशन इजीली आप एक जगह से दूसरी जगह ये Vaccine ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन इसमें कि बिग डिसएडवांटेज इसका ये है कि शॉर्ट टर्म इम्यूनिटी आपको देते हैं, एक बात ये है। दूसरी ये है कि आपने तीन चार डोजेज इसके लगाने हैं क्योंकि ये तो किल है तो एक काम नहीं कर सकता। इसका एग्जाम्पल हमारे पास क्या है, टाइफाइड Vaccine. तीसरी कैटेगरीज में जो Vaccine है वो मैसेंजर आरएनए Vaccine है। मैसेंजर आरएनए Vaccine ये मॉडर्न Vaccine है, ये कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ भी आजकल जो बनती Vaccine है इसमें ज़्यादातर मैसेंजर आरएनए Vaccine है। ये कौन सी Vaccine है, those vaccine which contain messenger RNA that acts as a vaccine. वो Vaccine जिसमें आप मैसेंजर आरएनए वायरस का यूज़ करते हैं, इस किस्म Vaccine को आप मैसेंजर आरएनए Vaccine कहते हैं। बहुत आसान है। इसका फ़ायदा ये है कि शॉर्ट टर्म मैन्युफैक्चरिंग टाइम, इसका मैन्युफैक्चरिंग टाइम जो है वो क्या होता है, शॉर्टर होता है। मैन्युफैक्चरिंग टाइम जब इसका शॉर्टर होता है तो इसका फ़ायदा क्या है, इसका फ़ायदा ये है।
कि इसका फ़ायदा ये है कि मतलब आपको जल्दी ही मिलता है। दूसरी बात ये है कि no risk of causing disease, disease causing की रिस्क जो है इसमें मतलब नहीं होता है। और इसका जो आपका एस्ट्राजेनेका Vaccine, एस्ट्राजेनेका Vaccine या फाइज़र Vaccine है, ये मैसेंजर आरएनए Vaccine है जो कोरोना वायरस के खिलाफ यूज़ होता है। तीसरी कैटेगरी में subunit Vaccine आते हैं। subunit Vaccine वो होते हैं जो हम रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के ज़रिए मतलब बनाते हैं, पॉलीसेकेराइड Vaccine वगैरह वगैरह। इसमें हम क्या करते हैं, only contain part of the epitope. इसमें सिर्फ मतलब जो वायरस है इसका एक पार्ट होता है। इसमें मैसेंजर आरएनए, इसमें लिविंग Killed ऑर्गेनिज्म है, इसमें क्या है, इसमें जो है वो लाइफ, लाइफ ऑर्गेनिज्म है। इसमें हम क्या करते हैं, एक पार्ट लेते हैं मतलब बैक्टीरिया या वायरस का। मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, हेपेटाइटिस बी वायरस की जो सरफेस एंटीजन है, हम इसको जब Vaccine यूज़ करते हैं, इसको हम subunit Vaccine कहते हैं। इसके साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं, लो होते हैं, तो इस वजह से हम इसको यूज़ करते हैं। इसके बाद हमारे पास, हमारे पास जो Vaccine है वो टॉक्साइड Vaccine है। बैक्टीरिया एक ख़ास किस्म का पॉइजनस सब्सटेंस रिलीज़ करते हैं, प्रोटीनिशियस सब्सटेंस रिलीज़ करते हैं और इसका नाम होता है एक्सोटॉक्सिन। जब हम क्या करते हैं, एक बैक्टीरिया के एक्सोटॉक्सिन को Vaccine के तौर पर इसको मॉडिफाई करते हैं, ठीक है ना, इसको प्यूरिफाई करते हैं, फॉर्मलिन के साथ ट्रीट करते हैं और एक चीज़ जो हम Vaccine बनाते हैं इसको टॉक्साइड कहते हैं। आपने याद रखना है, water toxoid vaccine when exotoxin of bacteria is modified in use is a vaccine. जब बैक्टीरिया की एक्सोटॉक्सिन हम मॉडिफाई करते हैं और Vaccine के तौर पे यूज़ करते हैं, इसको हम क्या करते हैं, इसको हम टॉक्साइड Vaccine कहते हैं। टॉक्साइड जो है हम टॉक्सिन बैक्टीरिया से लेते हैं और फॉर्मलिन से ट्रीट करते हैं। इसकी दो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, डिप्थीरिया और टिटनस। जी दोनों डिप्थीरियल टॉक्सिन और टिटनस। आप जब एक्सीडेंट करते हैं तो आपको एक इंजेक्शन लगाता है, इसका नाम होता है टीटी इंजेक्शन। टीटी का मतलब है टिटनस टॉक्साइड। इसमें क्या होता है, टिटनस बैक्टीरिया है जो पैरालिसिस काज करते हैं, इसके खिलाफ Vaccine अवेलेबल है और इसका नाम है टॉक्साइड Vaccine। टॉक्साइड Vaccine में हम बैक्टीरिया की एक्सोटॉक्सिन को यूज़ करते हैं। वायरल वेक्टर Vaccine क्या होते हैं, those vaccine which used modified viral of different virus is a vector to deliver protection. अच्छा ये आसान बताता हूँ मैं आपको। वो Vaccine जिसमें हम क्या करते हैं, एक वायरस को वेक्टर के तौर पे यूज़ करते हैं, मतलब Vaccine एंटर करने के लिए, इस किस्म Vaccine को वायरल वेक्टर Vaccine कहते हैं। मैं इसका एग्जांपल आपको बता रहा हूँ तो आपको समझ आएगा। हमारे पास एक वायरस है, इसका नाम है एडिनो वायरस। ये एडिनो वायरस जो है असल में ये क्या करते हैं, ये एडिनो वायरस में हम कोविड नाइन, एडिनो वायरस में हम क्या करते हैं, कोविड नाइन कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन डालते हैं। जब ये एडिनो वायरस एंटर होता है तो ये तो इंट्रासेलुलर वायरस होता है ना, इंट्रासेलुलर मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो वायरस कापी बनाता है, सेल डिस्प्ले करते हैं, इम्यूनिटी सिस्टम आके इसको रिकॉग्नाइज करते हैं एज अ फॉरेन और इसको किल करते हैं। फिर मतलब इसके ख़िलाफ़ एंटीबॉडी बनते। तो जब फ्यूचर में कोई वायरस आता है कोविड नाइन्टीन तो इसके ख़िलाफ़ तो एंटीबॉडी बने है, एडिनो वायरस के ज़रिए इसका कोई पार्ट हमने इंटर किया है तो इस किस्म को हम क्या कहते हैं, वायरल वेक्टर Vaccine।